हाय फ्रेंड, नमस्कार, मैं के जी महाराज सागर भाई। तो चलिए फ्रेंड, आज हम बात करते हैं किसी के शरीर में pet Mein Dard देने का मंत्र। उसको हम लोग निनाय बोलते हैं, निनाय। निनाय कैसा होता है फ्रेंड? जो पेट में एक गोला होता है, ठीक है, वो उठ जाने से यानी नाभि के ऊपर आ जाने से वो दर्द करने लगता है। तो एक प्रकार का ये निनाय कैसे होता है? जैसे उल्टी हो जाना, बार बार उल्टी करना, उल्टी होने के बाद निनाय हो जाती है और वो पेट दर्द शुरू कर देता है, ठीक है। और दूसरा क्या है फ्रेंड? दूसरा है ये क्या बोलते हैं, गलत तरह से उठने से, खड़ा होने से निनाय हो जाता है। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि मंत्र के द्वारा किसी को शरीर में पेट दर्द कैसे दे दिया जाता है। तो वह विधि मैं आपको आज बताऊंगा, मंत्र भी है उसका, ठीक है। तो जिसको निनाय देना है किसी के शरीर में, तो फ्रेंड वो जो अभी तो खैर पलंग हो गया, चौकी हो गया, वो एक खटिया होती थी, खटिया अभी भी है, वैसा नहीं कि ख़त्म हो गया। तो खटिया जो है, खटिया का जो है रस्सी, खटिया का रस्सी जो आ, कोई व्यक्ति मर जाते हैं तो उसका रस्सी मतलब कि ले लेना है आपको और रखना है साथ में, ठीक है। और जब भी किसी के pet Mein Dard शुरू करना चाहते हैं आप कि मुझे इसके pet Mein Dard शुरू करना है, तो वह रस, रस्सी थोड़ा सा यानी कि नापने के बाद सात अंगुल लगभग होना चाहिए, उसमें एक गांठ मार के, ठीक है। और जिसके पेट में आपको दर्द देना है कि भाई मुझे इसके पेट में दर्द देना है, तो आपको करना क्या है, उस वो चरपाई पे बैठा हुआ होना चाहिए। यदि जिसके शरीर में आप दर्द देना चाहते हैं तो चरपाई पे बैठा हुआ होना चाहिए। वो चरपाई में, खटिया में, उसमें भी रस्सी होते हैं फ्रेंड। तो रस्सी क्या है, ये गांठ जो है उसमें रस्सी में खटिया जैसे होता है, ऐसे फांक होता है, तो इसमें वो डाल के और नीचे झुला देना है, ठीक है। वहाँ पे वो मंत्र बोलना है उस रस्सी में, उसका नाम लेकर के। तो हम बताते हैं गारंटी के साथ आपको कि निश्चित रूप से उसके पेट में दर्द हो जाएगा और वह दर्द तब तक रहेगा जब तक उस रस्सी से वो गांठ वाली रस्सी निकाल के अलग ना कर दे। तो फ्रेंड ये इस तरह का है कि जो है सो तो चलिए मैं आपको मंत्र बता देता हूँ। ब्रह्मा की बेटी अति सुंदर गंगा नहाने जाती थी, सूर्य से पित्त लगाती थी। आए बानो निनाए बानो, बानो फलना के निनाए, दर्द पंथ पंथ हो जाए। तो यह मंत्र है फ्रेंड इसका। और <laughs> आपको कुछ नहीं करना है, वो जो खटिया होते हैं उसमें रस्सी होते हैं, रस्सी के फांक में उस रस्सी को ढुका देना है, गांठ ऊपर में रहेगा और फिर कुछ नहीं करना है आपको। और देखिए चमत्कार, आप वहाँ से उठ के जाएंगे, इसके बाद उसके पेट में दर्द शुरू हो जाएगा और वह दर्द से परेशान होता ही रहेगा फ्रेंड जब तक वह रस्सी उससे निकाल ना लिया जाए। और याद रखिएगा, आप जब तक pet Mein Dard शुरू होता है तो फ्रेंड इधर उधर वो घूम करके फिर उसी खटिया में आके बैठेगा, क्योंकि आराम नहीं मिल रहा ना उसे। क्योंकि अगर pet Mein Dard है तो बार बार उसी जगह आके बैठेगा, क्यों आदत भी तो बना है उसका वहीं पे बैठने का, वहीं पे वो बैठेगा, बार बार बैठेगा और वो दर्द तब तक रहेगा जब तक उससे आप रस्सी निकाल ना लें, ठीक है। तो यह विधि मैंने बताया आपको क्या करना है।
जब वो आदमी कोई मर जाता है, डेथ हो जाता है, तो उसका खटिया ले जा करके खटिए पे ले जाता है फ्रेंड बे उसको वो करने के लिए अंतिम संस्कार। तो केवल उसका रस्सी आपको ला करके रखना है। वो अच्छा, वो रस्सी आप निकाल देंगे यदि उसका पेट में दर्द शुरू हो गया। अब आप चाहते हैं मेरा दुश्मन थोड़ा सा रेस्ट कर ले रही है, वो कर ले, तो आपको क्या करना है, वो रस्सी जाके चुपके से निकाल देना है। जैसे आप रस्सी निकालेंगे फ्रेंड, तो आप देखिएगा उसका निनाय बैठ जाएगा और दर्द उसका खत्म हो जाएगा। ये सबसे साधारण विधि मैंने आपको बताया पेट में दर्द देने का। साधारण विद्या है कि पेट में दर्द कैसे चालू कर दें और फिर उसको ठीक भी कर दें। ऐसा तो जानबूझकर पिछले जो पहले बूढ़े बुजुर्ग होते थे वो ज़्यादा करके अपने जो घर में पत्नी होती थी या जो पत्नी मंत्र जानते थे तो अपने पति को ज़्यादा करके करते थे, क्योंकि वो दोनों में अनबन हमेशा रहता था। तो चलते चलो इस ना ज़्यादा बोल सके ना और कुछ कर सके, तो उनको पेट में दर्द शुरू कर देता था। वैसे भी देखा भी जाए ना फ्रेंड्स, तो सबसे ज़्यादा जो है दुश्मन अपने घर में ही होते हैं। पति पत्नी में अगर बात नहीं हो रहा है तो उसमें दुश्मनी है, तो अपने जो वो होते हैं उसमें दुश्मनी है। तो ऐसे करके मतलब देखा जाए तो ज़्यादा करके पहले ज़माने का लोग अपने आदमी को कष्ट देते थे ताकि तुम चुपचाप खटिया में पड़े रहो और फिर तुमको हम शांत करें। तो अभी तो खैर आम हो गया है, जिसको आप दुश्मनी ले सकते हैं, दे सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो मैंने आपको बताया आज सबसे सरल pet Mein Dard karne ka Mantra, जो छू मंत्र में दर्द होगा, मंत्र इसका था। आपको क्या करना है, उस वो गांठ, एक गांठ मारना है सात बार, उसमें मंत्र पढ़ना है और मंत्र जब जब पढ़ेंगे तब तक उसमें फूंक मारना है। और मंत्र के बीच में जैसे हमने बोला आपको पंथ पंथ दर्द हो जाए तो पंथ पंथ दर्द तो होगा, किसका दर्द होगा, तो उसी का नाम लेना है। ठीक है फ्रेंड, धन्यवाद।